Welcome to Fantasy Council. लगातार वुमेन्स के मैचेस में इतना बड़ा विन रेट चल रहा है कि अभी तक कोई चैनल ऐसा नहीं कर पा रहा है, यकीन नहीं आता तो मैं आपको दिखाता हूं पिछले मैच में मैं कैसे 16 लाख के प्रॉफिट में रहा था। सिर्फ एक दिन की बात कर रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ एक दिन की, जिस दिन ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का मैच था, मतलब अभी जो रिसेंटली गए हैं। और कल इंडिया वाले और पाकिस्तान वाले मैच में भी अंधा प्रॉफिट कमाया है, अंधा प्रॉफिट। अगर आपको याद हो, जिन्होंने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रखा है, पहले सबूतों पर बात करेंगे उसके बाद कुछ और। तो ये MyMaster11 है जहां पे मैं खेलता हूं सबसे ज्यादा। देखो मैंने सबको दिखाया था 4:50 पे, 6:30 बजे एक मैच था और एक 10:30 बजे मैच था, राइट। 10,46,000 मेरा वॉलेट बैलेंस था उस टाइम पे, और रात को खत्म होते ही जो मैंने शेयर किया था अपना वॉलेट बैलेंस वो था 22,45,000। 12 लाख का सीधे सीधे माई मास्टर पे मेरा प्रॉफिट था। और बाकी जिन ऐप्स में खेलता हूं उसमें भी मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पे <coughs> सारे स्क्रीनशॉट डाले थे, वहां पे आप जाके देख सकते हो। तो देखो कितना बड़े मार्जिन है यार, दिन का 16 लाख बहुत बड़ी बात हो जाती है। और आप सबको पता है यहाँ पे कमीशन बहुत ज्यादा कम है। तो जो मैं कॉन्टेस्ट मान लो अगर मैं 4 लाख लगाता हूं, अगर मैं इस ऐप पे लगाऊंगा ना तो मेरे 30,000 का कम से कम घाटा है, इस ऐप पे लगाऊंगा तो मेरा 30,000 का प्रॉफिट है, सिर्फ और सिर्फ कमीशन पे, सिर्फ और सिर्फ कमीशन पे। मैं कह रहा हूं इसे 10,000 भी मानो तुम, चलो मैं कह रहा हूं 30 के छोड़ दो, 10,000 भी तो प्रॉफिट है ना, उस 10,000 को जीत के हम 20,000 भी तो कर सकते हैं। तो खेलना कहां पे है? खेलना सिर्फ MyMaster11 पे है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट में लिंक है, वहां से आप डाउनलोड करें, डाउनलोड करके साइन अप करें। iOS यूजर यूज करें कोड एफ काउंसिल और आप हमारी फैमिली में शामिल हो जाएं, क्योंकि कुछ ऐसे गिव अवे मैं यहाँ पे कराता हूं, चाहे वो बड़ा इन्वेस्टर हो चाहे वो छोटा इन्वेस्टर हो, जो सिर्फ हमारी फैमिली के लिए होता है। तो मुझे पता रहता है ना कौन हमारे आ, फैमिली का पार्ट है MyMaster11 पे, क्योंकि दुनिया खेल रही है यहाँ पे। और आज जो मैच होने वाला है वो होने वाला है साउथ अफ्रीका न्यूजीलैंड के बीच में। दोनों ही टीम हारी हुई है, खास तौर पे न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया से हारी। लेकिन सबसे बड़ा पॉइंट आता है जो यहाँ पे एक मेजर सेटबैक हुआ है साउथ अफ्रीका के लिए, लंका ने साउथ अफ्रीका को हराया। ये मैच बहुत ज्यादा अमेजिंग होने वाला है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, एक्शन पैक्ड रहने वाला है, एक थ्रिलर होने वाला है। और इस थ्रिलर में सबसे ज्यादा फायदा दोनों टीम को होना हो, Fantasy Counsel फैमिली को होगा। तो अगर आप नए आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करें हमारा वेरीफाइड यूट्यूब चैनल और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें। और उसके अलावा क्या करना है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, क्योंकि फाइनल टीम में अगर कोई चेंज होता है तो वहां पे मैं आपको बता दूंगा। पीएसएल भी स्टार्ट हो रहा है तो उसकी टीम भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। और हाँ, वीडियो भी आ रही है पीएसएल की, हर दिन आएगी वीडियो पीएसएल के मैचेस की भी। तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। ऐसे
कुछ इस तरीके से आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। आप जो वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे आपको दिख रही होगी डिस्क्रिप्शन, जहां पे आपको इस तरीके से मोर का ऑप्शन नजर आ रहा होगा। आप मोर पे टैप करेंगे, आपके सामने खुलेगा join Fantasy Council Telegram channel for free teams, और नीचे इंस्टाग्राम का भी हमने लिंक दिया हुआ है। तो आपको करना क्या है, सिंपली उस पर टैप कर देना है।
टैप करने के बाद आप सीधा लैंड करोगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे कुछ इस तरीके से। अब आपको देखो नीचे ऑप्शन मिलेगा ज्वाइन का, आपको करना क्या है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है और यहाँ से आप ज्वाइन हो जाएंगे सीधा हमारे Fantasy Counsel Telegram चैनल पे। अगर आपको आसान, ये तो सबसे आसान तरीका है, दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। आप सर्च में जाएं, सर्च में जाके लिखे Fantasy Counsel. अब आप ध्यान से देखना एक चीज़, पूरा लिखना है, स्पेलिंग ये है Fantasy Counsel C O U N S E L. अब आप देखोगे बहुत सारे चैनल खुल गए, ये बहुत फेक चैनल्स भी हमारे नाम के बने हुए हैं। तो आपको करना क्या है, देखना है यूज़र नेम किसका Fantasy Counsel है, बिना अंडरस्कोर देखो जो आपको ऊपर रिटर्न में नजर आ रहा है। अब आप देखोगे जो फेक चैनल्स हैं उनका क्या है, fantasy council underscore council underscore fantasy, fantasy underscore council, fantasy dot council, ऐसा कुछ नहीं है। तो टॉप वाला चैनल या फिर आपके में जो भी आए, आपके में अगर आ रहा है ये आ, कुछ भी आ रहा है, आपको बस ये देखना है यूज़र नेम कौन सा है परफेक्ट, इस पर टैप करना है। यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ मैंने अभी आपके सामने जो ज्वाइन किया था, फिर अगर आप इस पर भी टैप करोगे तो आपको नज़र आ जाएगा हमारा यूज़र नेम अच्छे से fantasy council T dot me slash fantasy council. तो इस तरीके से ज्वाइन कर सकते हैं आप हमारा टेलीग्राम चैनल। तो अभी जाएं और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें।
आप समझ गए कैसे ज्वाइन करना है। अब वापस आ जाते हैं इस वाले मैच में, साउथ अफ्रीका न्यूजीलैंड क्या रहने वाली है प्लेइंग इलेवन, क्या बोलते हैं इनके स्टैट्स। स्टैट्स हमेशा सुनने चाहिए। स्टैट्स अगर आपको पता होंगे, रिकॉर्ड्स आपको पता होंगे, पिच रिपोर्ट आपको पता होगी, ग्राउंड डायमेंशंस आपको पता होगी, मैच से पहले ही आप अपने अपोनेंट को हरा दोगे। होमवर्क करना जरूरी है, सेंसिबल खेलना जरूरी है, पैसा लगा रहे हो तो कमाना भी जरूरी है ना। ऐसे अंधों की तरह तो बस पैसा डाल के कॉपी पेस्ट की जिंदगी में नहीं जी सकते ना। तो यहाँ पे बात करेंगे हम लोग पिच रिपोर्ट की, ग्रैंड लीग के की प्लेयर्स बताऊंगा सीवीसी के साथ। न्यूजीलैंड और उसकी वीडियो उठा के देख लो, अगर पुराने बंदे हो तो आपको पता ही होगा। नए आए हो चैनल पे, अगर नए आए हो चैनल पे तो जाओ, मैं पहले कहूंगा सबसे पहले वो वीडियो दिखाओ। टीम देख लो मेरी, सीवीसी देख लो मेरे, ग्रैंड लीग की टीम थी स्मॉल लीग में, उस मैच में ऐसी नहीं मेरा 16 लाख का प्रॉफिट, 28 लाख के करीब मेरी विनिंग थी टोटल दोनों ऐप्स पे जहां जहां मैं खेला था, अगर मैं मिला 28 लाख की, तो आप सोचो एक मैच में आप 28 लाख नहीं तो 280 तो कर सकते हो, इसका 10 परसेंट, एक परसेंट अट्ठाईस हजार तो कर सकते हो, अगर बजट कम है पॉइंट वन परसेंट तो कर सकते हो, मतलब प्रॉफिट करना चाहिए। तो हम देख लेते हैं क्या रहने वाली है दोनों ही टीम्स की प्लेइंग 11। खेलना कहाँ पे ये मैं आपको बता चुका हूँ MyMaster11 पे, क्योंकि यहाँ पे ही आपका सबसे ज्यादा फायदा होता है। कमीशन बचाओ, दिमाग लगाओ, पैसा कमाओ। कंपटीशन अभी कम है, आने वाले आईपीएल में दुनिया आपको इसमें इस प्लेटफॉर्म पे खेलती हुई नजर आएगी। मेरा नाम बदल देना अगर ऐसा नहीं हुआ। हर बार बोलता हूँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लो इस चीज के, जितने मुंह मांगी कीमत दे दूंगा अगर तुमने मुझे दिखा दिया कि देखो आईपीएल में आपने जो कहा था ऐसा नहीं हुआ। तो अभी से अपने पैर जमा लो। Rario पे अगर अभी तक आपने साइन अप नहीं किया तो Rario का पूरा लिंक मैंने डाल रखा है डिस्क्रिप्शन में। Rario पे कैसे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने हैं वो भी देख लो। मिलेंगे फ्री के आपको सोलह सौ रुपये, सोलह सौ रुपये से पैक खरीदो। Rario Prediction में इस मैच में आपको अभी बता देता हूं मेरी Rario Prediction क्या रहने वाली है। तो Rario Prediction मेरी जो इस मैच की है, Rario पे तुम्हें आइडिया भी नहीं है अगर आप अभी तक नहीं खेल रहे कितने लोग कितना ज्यादा कमा रहे हैं। इनफैक्ट मैं, मैंने तो बताया मेरा हर महीने यहाँ पे चार से पांच लाख गोल रहता है कि मैं हर महीने यहाँ से फ्री के, फ्री के चार से पांच लाख कमाऊं Rario से। तो यहाँ पे मेरी एक अमीलिया कर एम कैप और लॉरा वुल्फार्ट, ये रहने वाले हैं मेरे Rario Prediction में, जिसमें मेरी सी होगी अमीलिया कर या फिर एम कैप भी बना सकते हो आप। ये है मेरी Prediction Rario की। तीन कार्ड से ही आप यहाँ पे करोड़ों जीत सकते हो। तो चलो अब देखते हैं क्या रहने वाली है दोनों टीम्स की playing 11, pitch report, grand league की प्लेयर, ग्रैंड लीग के कैप्टन, वाइस कैप्टन और मेरी स्मॉल लीग की टीम। न्यूजीलैंड की प्लेइंग 11 बहुत बड़े मार्जिन से पिछला मैच हार के आई है। सोफी डिवाइन, सूजी बेट्स ये रहने वाले हैं ओपनर्स। मैंने बताया था सूजी बेट पिछले मैच में कि ड्रॉप कर देना, बहुत ज्यादा फायदा होगा। अमीलिया कर, मेडी ग्रीन, इसका नाम क्या है, बेजुई डेनॉट, यही नाम है इसका, बड़ा टफ है, बीबी बोलूंगा, बीबी बहुत बढ़िया खेलती है। जॉर्जिया प्लाइमर, उसके बाद आती है जेस्कर, हेली येंसन, हैना रो, ली ताहू, फ्रेंच जोनस। इनकी जो स्ट्रैटेजी थी ना पिछले मैच की, मैं आपको बताया तो पावर प्ले में आपको कौन कौन दिखा था। पावर प्ले में आई थी ली ताहू और डेथ में, और मिडल ओवर भी कराया था, एक ओवर कराया था। जैस्कर, सॉरी मिडल नहीं, पावर प्ले डेथ और सेम कराया था हेली जेंसन ने। पावर प्ले डेथ में इन दोनों ने ही बॉलिंग कराई थी। उसके बाद जब मिडल ओवर्स आए थे तो फ्रैन जोनस ने और अमीलिया कर मिडल ओवर प्लस डेथ में नजर आई थी। इन पांचों ने ही मेनली अपने सारे ओवर खत्म कर दिए थे। अब देखते हैं इनके स्टैट्स क्या चल रहे हैं, कैसा ये परफॉर्म करते हैं आमने सामने भी। हेड टू हेड में मैं जब देखता हूं तो सोफी डिवाइन के रन बहुत ज्यादा है। सोफी डिवाइन के रन है 10 मैच में 612 रन। हेड टू हेड जब बॉलिंग कराती है तो 10 मैच में 15 विकेट है और ऑन गोइंग में 0 रन, पिछले मैच में जल्दी आउट हो गई थी। सूजी बेट्स की अगर मैं बात करूं तो हेड टू हेड बहुत अच्छा खेलती है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ 12 मैच में 517 रन है और बॉलिंग जो 6 इनिंग्स में कराई है उसमें 3 विकेट लेके गई है। अगर आप देखोगे ऑन गोइंग ये भी 0 पे ही आउट हो गई थी, बोल्ड हो गई थी दोनों, सोफी डिवाइन और ये डिवाइन एलबीडब्ल्यू हुई थी। Georgia Plimmer head to head पहली बार खेल रही हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ। अगर आप इनकी एवरेज देखोगे, इनके ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो 10 मैच में सिर्फ और सिर्फ 51 रन है। अमीलिया कर की हेड टू हेड में बैटिंग एवरेज है 24 की। हेड टू हेड अगर आप बॉलिंग देखोगे तो 7 इनिंग में 8 विकेट है जो अच्छे खासे नजर आते हैं। इनिंग्स में अगर आप देखोगे फर्स्ट इनिंग में इनका रहता है 25 का एवरेज, सेकंड इनिंग में रहता है 18 का एवरेज। तो फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग दोनों अच्छा खेलती है अमीलिया कर। फिर आती है बारी मैडी ग्रीन की। हेड टू हेड अगर आप देखोगे 8 मैच 29 रन और बॉलिंग अभी तक नहीं कराई है। ऑन गोइंग में एक मैच 9 रन, पिछले मैच में अच्छा खेल रही थी, ठीक ठाक था क्योंकि कोई डबल डिजिट में जा ही नहीं पा रहा था। अगर मैं बात छोड़ूं बिजॉय डेनॉट की, head to head bowling batting कभी नहीं करी है। अगर आप देखोगे ऑन गोइंग पिछले मैच में 14 रन बनाए हैं, रिसेंट फॉर्म 14 0 3 3 7 30 इस तरीके से रही है। हेली एंसन ने पिछले मैच में विकेट भी लिया है, 2 रन भी मारे हैं।
हेड टू हेड में सात मैच में सिर्फ दो रन है और सात मैच में नौ विकेट भी लिए हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ। और ली ताऊ बीस मैच खेल चुके हैं अफ्रीका के खिलाफ और बीस विकेट्स, बहुत बड़ी बात आ जाती है। ऑनगोइंग में पिछले मैच में तीन विकेट, ऑस्ट्रेलिया के लाइनअप के खिलाफ तीन विकेट लेना अपने आप में एक उपलब्धि है। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे तीन विकेट जीरो जीरो दो एक जीरो, वेन्यू पे स्टैट्स देखोगे तो सात मैच में दो विकेट, मतलब ठीक है, अच्छा खेलती है ली ताऊ, काम कर जाएगी। फ्रैन जोनस पहली बार खेलेंगी, सामने जो बॉलिंग कराई थी पिछले मैच में उसमें एक मैच में विकेट नहीं मिला था और पिछले मैच में भी ये विकेटलेस गई थी। अगर आप देखोगे जो 12 मैच में इन्होंने 13 विकेट लिए हैं, फर्स्ट इनिंग में 9 विकेट है, सेकंड इनिंग में 4 विकेट है, तो सेकंड इनिंग में फ्रैन जोनस विकेट नहीं लेती है। जैस्कर हेड टू हेड अभी एप्लीकेबल नहीं, लेकिन बॉलिंग बैटिंग में नहीं, दो मैच में सिर्फ दो विकेट है, पिछले मैच में एक विकेट मिला था, दस रन भी मारे थे, उसमें एक चौका भी था। और अगर आप देखोगे फर्स्ट इनिंग में अगर बॉल करती है तो तीन विकेट, सेकंड में करती है तो नौ विकेट। ये चीज ठीक है, जब सेकंड बॉलिंग हो तो जैस्कर काम की बंदी है और रिसेंट फॉर्म मीडियोकर है। हैना रो दो मैच में एक, एक ही विकेट है और पिछले मैच में बैटिंग करके गई थी, नौ रन, बॉलिंग कराई नहीं गई थी हैना रो से। साउथ अफ्रीकन खेमा जो पिछली बार लंका से पिट गया, लॉरा वुल्फार्ट, ताजमिन ब्रिट्स ये रहने वाले ओपनर्स। अनाके बॉश वन डाउन आ सकती है, लेकिन पिछली बार मैं आपको बता देता हूं काफी लेट आई थी। सुने लूस, क्लॉय ट्रायन, नदीने de Klerk, Sinalo Jafta, Marizanne Kapp, Shabnim Ismail, Ayabonga Khaka और मलाबा। पावर प्ले कौन कराता है? शबनिम इस्माइल आती हैं पावर प्ले में कैप के साथ, मलाबा आती है पावर प्ले में, मिडल ओवर डेथ में आपको खाका, शबनिम इस्माइल, कैप। ये मैं डेथ में बताता हूँ पंद्रह से बीस हमेशा, ये ध्यान रखना, इसमें इसे को डेथ बोलते हैं। मिडल ओवर में ही अपने नदीने दे क्लर्क पूरे ओवर करा जाती है, तो एक दो तीन चार पाँच और छठी बॉलिंग ऑप्शन हो जाती है इनकी क्लॉय ट्रॉयन। लेकिन पिछले मैच में क्लॉय ट्रॉयन ने भी खैर कुछ नहीं किया, ये मेन बॉलर ही यूज हुए थे सारे, छठे बॉलर की इन्हें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ी थी। तो थोड़ा एक बार देखते हैं आपस में जब भिड़ते हैं तो क्या करते हैं। वेन्यू पे एक रन, एक मैच पांच रन जो पिछले मैच में ट्रॉयन का था। रुको मैं यहां से शुरू करता हूं पहले। लॉरा वुल्फार्ट पिछले मैच में अट्ठारह रन, उससे पहले पैंसठ, सत्रह, zero, did not bat. Head to head match में सात मैचेस में एक सौ बयालीस रन, अच्छी एवरेज है बीस की। वेन्यू पे नॉट एप्लीकेबल क्योंकि होगा अब। इनिंग्स एवरेज फर्स्ट इनिंग में इकतीस की एवरेज, सेकंड इनिंग में छब्बीस की एवरेज, तो दोनों इनिंग्स में रन मारती हैं। ओवरऑल टी ट्वेंटी आई तो काफी अच्छे रिकॉर्ड्स हैं लॉरा के। ताजमिन ब्रिट्स पिछले मैच में बारह रन मारी, लेकिन एक रन आउट एक कैच लेके काफी ज्यादा पॉइंट्स देके गई थी। अगर आप देखोगे हेड टू हेड तो तीन मैच में सत्रह रन नहीं चलती है न्यूजीलैंड के खिलाफ, ये बहुत कम परफॉर्म करती है ताजमिन ब्रिट्स। फिर आती है अनाके बॉश। अनाके बॉश ने आज तक एक ही मैच खेला है न्यूजीलैंड के खिलाफ, उसमें तीन रन थे।
एवरेज ठीक है, फर्स्ट इनिंग में 19 की एवरेज होती है, सेकंड इनिंग में 32 की एवरेज होती है। तो जब सेकंड इनिंग खेलते हैं तो अनाके बॉश की बैटिंग और ज़्यादा निखर जाती है। सुने लूस आठ मैच सिर्फ और सिर्फ पचपन रन, नौ की एवरेज। छह इनिंग में बॉलिंग कराई, चार विकेट लेके गई। पिछले मैच में सिर्फ और सिर्फ रन स्कोर किए पांच। तो अगर मैं इधर की साइड आ जाता हूं, क्लॉय ट्रॉयन जो लूज के बाद बैटिंग करने आती है, हेड टू हेड में आठ मैच में 128 रन और विकेट आज तक नहीं लिया न्यूजीलैंड के खिलाफ। वेन्यू पे एक मैच में पांच रन, तो ये थोड़ा बहुत ठीक है, खेल लेती है वेन्यू पे। इसने पिछले बार परफॉर्म भी किया था। Chloe Tryon six bowling option अगर होती है तो एक अच्छा ऑप्शन होती है, वरना सिर्फ और सिर्फ बैटिंग से इस पर रिलाई नहीं करना चाहिए किसी भी इंसान को। अगर आप देखोगे इसने पिछले मैच में कितने रन मारे, इसने पिछले मैच में मारे थे दस रन और कैच आउट हो गई थी राणा वीरा की बॉल पे। नदीने दे क्लर्क तीन मैच सैंतीस रन, इनिंग्स दो, मतलब जो दो इनिंग्स में बॉलिंग कराई उसमें विकेट नहीं मिले, बारह की एवरेज नदीने दे क्लर्क की भी है। पिछले मैच में सात रन भी मारे, एक विकेट भी लेके गई। सिनोला जाफ्ता, क्या ही कहना है जाफ्ता शाम के। और फिर आती है इनकी सबसे एक्सपीरियंस प्लेयर जो वन डाउन पे खेलेगी, Marizanne Kapp. Head to head में छह मैच पिछहत्तर की एवरेज, छह ही मैच में छह विकेट। वेन्यू पे दो मैच खेले हैं, चौदह रन है और पिछले मैच में ज़्यादा कुछ कर नहीं पाई, मतलब विकेट भी अगर मैं देखूँ तो कम थे क्योंकि डेथ भी बीसों ओवर भी डाला था और बैटिंग से लंका के आगे अगर आप तीस चालीस रन की पारी नहीं खेल रहे तो कैप ने वेस्ट कर दी अपॉर्चुनिटी। फिर आ जाता है इनका बॉलिंग लाइनअप। इनके बॉलिंग लाइनअप में आपको नजर आएंगी शबनिम इस्माइल, जो पिछले मैच में एक विकेट लेके गई, एक मेडन भी फेंक के गई, सात रन की पारी भी खेल के गई। जब हेड टू हेड खेलती है तो ग्यारह में सिर्फ पांच विकेट, बहुत कम विकेट लेती है इस्माइल न्यूजीलैंड के खिलाफ। आयोबांगा खाका पांच मैच में चार विकेट, पांच मैच में सोलह रन, पिछले मैच में कोई विकेट नहीं और एक नाबाद रन। मलाबा पिछले मैच में विकेटलेस थी, पांच रन की पारी खेली थी और हेड टू हेड जब न्यूजीलैंड के खिलाफ आते हैं तो तीन मैच में सिर्फ एक विकेट। तो यहां से हमें एक चीज समझ आती है, न्यूजीलैंड के खिलाफ परफॉर्म करने वाले बहुत ही कम प्लेयर है। लॉरा वुल्फार्ट अच्छा खेल लेती है, मारिजाने कैप अच्छा खेल लेती है, शबनिम इस्माइल, खाका, मलाबा तीनों ही विकेट नहीं ले पाते हैं। तो यहां पे परेशानी का सबब बन जाएगा साउथ अफ्रीका वुमेन के लिए। फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट के विनर अभी तक मेरे ख्याल से हो चुके होंगे। पांच प्रिय कमेंट्स भी रहने वाले इस वीडियो में, तो पांच बेस्ट कमेंट को दूंगा मैं हजार रुपए का पेटीएम कैश। तो आए जरूर उस श्रेणी में, वीडियो पूरा देखें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जरूर करें, क्योंकि जो मैं देखो बीच में मैंने तुम्हें क्या चीज़ बताई, कौन कौन परफॉर्म नहीं करता, वो सुना करो। मैं तो जीत गया, तुम्हें भी जीतना है तो मैं सजेस्ट करूंगा ध्यान से सुनो, फोन ऐसे साइड में लगा दो, लैप भी है, मैक है, टीवी है, कोई भी स्क्रीन हो चाहे डेस्कटॉप हो, सुन लिया करो हेडफोन्स लगा के, काम आएगा। पिच एक नया ट्रेंड चल रहा है, टॉस जीतो बैटिंग कर लो, ये चल रहा है अभी तक का नया ट्रेंड कि टॉस जीत के बैटिंग कर लो, और फिर भी उल्टा पड़ जा रहा है। क्यों? क्योंकि ड्राई विकेट है। ड्राई विकेट जितना उस पर खेलोगे उतना सूखता चला जाएगा, उतना स्पिनर को हेल्प करता जाएगा। ये भी विकेट ऐसा ही रहने वाला है ऑलमोस्ट। इसके जो पिछले मैच अगर जो इन्होंने आज तक खेले हैं, दो मैच जीती है अफ्रीका, दस मैच जीती है न्यूजीलैंड, और दोनों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट मैच है। जो हारेगा वो बाहर, जो जीत गया वो अंदर। ये होने वाला है इस वाले मैच में। और मजे की बात, चेस करके ही जीती है साउथ अफ्रीका तो अपने दोनों मैच जो जीती है। इस ग्राउंड पे उनतीस मैच हुए हैं, पहली बैटिंग चौदह, सेकंड बैटिंग पंद्रह। लेकिन जब बात करते हैं अभी रिसेंट मैच की, वेस्ट इंडीज वुमेन का यहाँ पे बारह फैब को जो मैच हुआ था इंग्लैंड वुमेन के साथ, सात विकेट से जीता था। ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड को जो हुआ, ऑस्ट्रेलिया ने वो सत्तानवे रन से जीत लिया है, काफी लंबे मार्जिन से। दोनों बड़ी टीम जीत गई, इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया। तो इस मैच में बड़ी टीम न्यूजीलैंड है, इस चीज का आप लोग ध्यान रखें, लेकिन उलटफेर की कोशिश रहनी चाहिए। इनके बीच में जो पिछला मैच हुआ था उसमें क्या हुआ था, जरा उस पर नजर मारे। न्यूजीलैंड ने बनाया एक सौ सड़सठ run, Sophie Devine 48, Bates 91, Amelia Kerr 20। Wicket लेने वाले कौन बॉलर थे? एक ही विकेट गिरा है, मलाबा को मिला था, बाकी सबने मार खाई। अनाके बॉश भी कुछ नहीं कर पाई। ये चेस करने आए, छह ताजमिन तीन रन, अनाके बॉश 26 रन, मिगान दुप्रिया, लॉरा ने मारे 28, क्लॉय ट्रॉयन ने मारे 17 बॉल में उनतालीस, अट्ठारह में बत्तीस सुनेलूस, एक रन डेलमी टकर, आठ रन जाफ्ता इस्माइल दो रन। विकेट लेने वाले कौन थे? वो राशि ही थी। रसोड़े में कौन था? सोफी डिवाइन थी, तीन विकेट लेके गई थी। एक विकेट मिला था हैना रो को, एक मिला था हेली येंसन को, और एक लेके गई थी Amelia Kerr. Fran Jonas wicketless, Tahuhu wicketless और कार्सन विकेटलेस। तो ये था पिछले मैच का सूरत हाल। अब आ जाते हैं हम अपने की प्लेयर्स की तरफ। अमीलिया कर लेग स्पिनर है, रॉन्ग वन डालती है, साउथ अफ्रीका के ग्राउंड है, स्पिन हो रही है, आपको बहुत फायदा कौन देगा? अमीलिया कर देगी, टू डाउन बैटिंग करके भी, चार ओवर भी करा के। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन है जीएल में जिसे हमें ड्रॉप नहीं करना? अमीलिया कर। ठीक रिकॉर्ड है, ऑन गोइंग में इक्कीस रन भी है, तीन विकेट भी है, अच्छा खेलती है, हेड टू हेड में भी चौबीस की एवरेज है, सात मैच में आठ विकेट भी है, तो अमीलिया कर गई। ली ताहुहू, ये बंदी अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करा रही है तो जरूर उठा के अपनी टीम में रख लेना, क्योंकि उस केस में बहुत विकेट लेने वाली है। सेकंड में मैं इसलिए कम कर दूंगा क्योंकि फिर इसके पूरे चार ओवर होने की संभावनाएं कम हो जाती है। सूजी बेट्स, पिछले मैच में मैंने अगर आपको ड्रॉप करने के लिए कहा था, देखो जीरो शून्य मार के गई दीदी हमारी, तो इस बार सूजी बेट्स रखे, क्योंकि साउथ अफ्रीका से आप पूछ सकते हैं सूजी है तो वो कहेंगे जी हाँ सूजी है, ऐसा सुझा सकती हैं सूजी बेट्स इस वाले मैच में। तो आपको जो बैटर लेनी है ना, उसमें सूजी बेट्स एक अच्छा ऑप्शन है, इस चीज का आप सब लोग ध्यान रखें। अगली लॉरा वुल्फार्ट, साउथ अफ्रीका से भी तो हमें प्लेयर चाहिए। लॉरा वुल्फार्ट इस मैच में अच्छा कर सकती हैं, रिसेंट फॉर्म बहुत गजब है, एवरेज बहुत ही गजब है, इकतीस छब्बीस का, और तीस रन की पारी वुल्फार्ट के बल्ले से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। मारिजाने कैप को ड्रॉप मत करना, पिछले मैच में रो गई थी हमारी बंदी, लेकिन इस मैच में रुला सकती है अपनी सिंगल हैंडेड परफॉर्मेंस से। तो मारिजाने कैप जितने की प्लेयर बता रहा हूं सुन लेना, अपनी टीम में रख लेना। अब चलते हैं सीवीसी ऑप्शन। देखो बेस्ट सीवीसी ऑप्शन क्या है, अमीलिया कर और मारिजाने कैप। पिछले मैच मैंने आपको दो ही कैप्टन वाइस कैप्टन सबसे बेस्ट बताए थे, गार्डनर और अमीलिया, वही मेरे सीवीसी थे, वही ग्रैंड लीग के सीवीसी थे। कोई सामने टिक नहीं पाया था, 200-200 पॉइंट की लीड से हराया था, 200-200 पॉइंट की लीड से, मायने रखती है इतनी लीड। तो अमीलिया कर और कैप, ये सीवीसी भी आप ट्राई कर सकते हैं, ये हर मैच के लिए अच्छी है, इस चीज का ध्यान रखना। फिर बारी आती है सोफी डिवाइन की, ये अपनी रिस्की टीम में बनाओ, क्योंकि अगर सोफी डिवाइन का बल्ला चल जाता है ना तो सामने वाली टीम पस्त हो जाती है बिल्कुल। और इस बार ये बॉलिंग भी करा सकती है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि मैच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट मैच में बड़े प्लेयर चलते हैं। शबनीम इस्माइल को अपनी रिस्की टीम का वीसी बनाना, वरना मत बनाना, क्योंकि ये एनजी के खिलाफ विकेट लेस रहती है ज़्यादातर, तो अगर ये विकेट लेगी तो आपको फायदा होगा मिनी ग्रैंड लीग में। तो जिनका बजट अच्छा है वो ये रिस्क ले, वरना ना ले। सूजी बेट्स एक कैलकुलेटिव चीज मैं आपको बता रहा हूँ, पिछले मैच में रन नहीं कर पाई, इस मैच में रन आ रहे हैं सूजी बेट्स के बल्ले से। तो अगर आप किसी बैटर को वीसी करना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट ऑप्शन या तो सूजी है या लॉरा है, इन दो में से कोई एक वीसी निकल सकता है ग्रैंड लीग का भी, तो उस हिसाब से जरूर खेलें। अब चलते हैं हमारी स्मॉल लीग की टीम क्या रहने वाली है वो मैं आपको बता देता हूँ। MyMaster11 की मेरी ये टीम है और इसमें कीपर बहुत टफ था मुझे चुनना, क्योंकि सिनोला जाफ्ता थी और मैडी ग्रीन थी, तो मैं मैडी ग्रीन के लिए चला गया। मैडी ग्रीन रहने वाली है मेरी keeper. Suzie Bates, Laura Wolvaardt, Tazmin Brits, ये तीनों मैंने बैटर ले ली है। ताजमिन ब्रिट्स को ड्रॉप करके आप सुने लूज के लिए भी जा सकते हैं। Marizanne Kapp, Amelia Kerr, Sophie Devine, Lea Tahuhu, ये मेरे ऑलराउंडर है, जिसमें सी कर कर दी मैंने और कैप कर दी वीसी। उसका रीजन पता है क्या है, इनका मिडल ऑर्डर बहुत वीक है और मिडल ऑर्डर में आके बॉलिंग कराती है अमीलिया कर लेग स्पिन, और डेथ में भी कराती है, तो इसलिए मैंने अमीलिया कर को कर लिया है। वरना कैप भी बहुत अच्छा ऑप्शन है सी के लिए, क्योंकि बैटिंग आती है वन डाउन और चार ओवर आते हैं जिसमें डेथ के दो ओवर हैं, वो चीज भी कंसिडर करने वाली है। साउथ अफ्रीका अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी ना तो कैप को सी करूंगा, न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग कर रही होगी तो कर को सी करूंगा। हेली एंसन, स्माइल, खाखा, ये मेरे अभी मैंने बॉलिंग जो उठाई है, न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करेगी, खाखा को ड्रॉप कर दूंगा, खाखा की जगह मैं चला जाऊंगा यहाँ पे जैस कर के साथ।
क्लियर कट टू कट बात बता रहा हूँ, ध्यान से सुन लेना। और बाकी यही टीम रहने वाली है। तो टेलीग्राम चैनल अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो अब वीडियो खत्म हो गई है, आप अभी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो कर दो यार, तुम्हारा एक उंगली मारने से हमारे नंबर्स बढ़ जाते हैं तो हमें भी अच्छा लगता है। तो मैं अगर तुम्हारी यहाँ पे मदद करने के लिए रेडी हूँ तो आप भी आओ यार, प्यार बरसाओ, comment करो, शेयर करो अपने यार दोस्तों में, खुद भी कमाओ औरों को भी कमाओ। सबसे अच्छा इंसान वो सक्सेसफुल है जो खुद भी कमाए, जो दूसरों को भी कमाए। तो ऐसे इंसान बनो और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना।